नई गारी आज पेपा और उसका परिवार उनकी लाल गारी में घूमने जा रहा है क्या हम छट नीचे कर लें? हाँ, प्लीज पेपा और जोच को उनकी गारी पसंद है तो क्या सब तयार है? तो चलो चले मुझे अपनी गारी पसंद है और हमारी गारी भी आमें पसंद करती है, है के नहीं? गारी में कुछ खराबी है शायद क्या हुआ डाड़ी? मुझे पता नहीं चलो इसे दादा डॉक की गराज में ले चलते हैं, वो इसे ठीक कर देंगे ये बहुत अच्छा एडिया है दादा डॉक का गराज है, वो गारिया ठीक करते हैं ओहो टैड़ी पेग, आपकी गारी में तो खराबी है क्या आप इसे ठीक कर सकते हैं, दादा डॉक? हाँ, लेकिन इसमें पूरा दिन लग जाएगा हम सब अपने गारी में गूमने जा रहे थे फिक्र मत करो, तुम्हारी गारी ठीक होने तक मेरी गारी ले जाओ हुरे! तुम्हारे वापस आने तक मैं तुम्हारी ठीक कर दूँगा थेंक यू दादा डॉक, गुडबाइ, गुडबाइ, गुडबाइ पेपा और उसके परिवार को नई नीली कार पसंद है इस नई गाडी में तो बहुत सारे बटन्स हैं हरे बटन्स से क्या होता है डारी? चलो देखते हैं जादू इखिरकिया जादू इखिरकियों को नीचे कर दो नीले बटन्स से क्या होता है डारी? उझे नहीं पता, चलो देखते हैं मुझे ये नई कारी पसंद है क्या हम इसे रख सकते हैं? नहीं, हम इसे नहीं रख सकते पैपा हमने बस ये आज के लिए ली है ओ ओ नहीं, लगता है बारिश होने वाली है तो मैं छट उपर कर देता हूँ तो कौन सा बटन कहा था उन्होंने? मैं कितना बुद्ध हूँ ये रहा वो बटन नई कार ने डाडी पिक पर पानी उचाल दिया बुद्ध डाडी, वो गलत बटन है तो ये बटन रहेगा उपस, ये तो नहीं है तो ये रहेगा डाडी पिक भूल गए हैं कि कौन से बटन से चट उपर होती है ये गाड़ी शायद मुझे पसंद नहीं करती हम लाल बटन दबा कर देखते हैं हुर्य लेकिन बारिश अब रोग गई क्या फिर से चट नीचे कर दे? क्यों नहीं, लेकिन कौन से बटन था? लड़ वाला हुर्य दादा डॉग ने गाड़ी को ठीक कर दिया तुम्हारी काड़ी ठीक हो गए हुर्य थैंक यू दादा डॉग, ये रहे तुम्हारे पैसे थैंक यू डाड़ी पिग गुडबाई अच्छा हुआ हमें अपनी कार वापस मिल गई मुझे नए गारी अच्छी लगी लेकिन अपनी गारी ज्यादा अच्छी लगती है और मुझे लगता है कि हमारी गारी भी हमें बहुत पसंद करती है है ना? पैपा और जॉर्ज प्लेग्रूप में जा रहे हैं ये जॉर्ज का पहला दिन है जॉर्ज क्या तुम्हें प्लेग्रूप में जाना अच्छा लग रहा है? तैडी, मुझे लगता है जॉर्ज अभी प्लेग्रूप के लिए बहुत छोटा है वो ठीक रहेगा पैपा और फिर तुम और मिस्टर डाइनसार वहां उसके साथ रहोगे ये, डाइनसार लेकिन मैं बड़े बच्चों के साथ खेलना चाहती हूँ ना कि जॉर्ज और उसके डाइनसार से ओडिया, पैपा जॉर्ज के साथ प्लेग्रूप में जाना नहीं चाहती हम पहुँच गए तैडी, आपको यकीन है जॉर्ज बड़ा हो गया है? वो ठीक रहेगा ठीक है, ये आ सकता है बाई बाई मैडम गजल प्लेगुट के बच्चों की देख भाल करती है हेलो, ये है मेरा छोटा भाई, जोज हेलो जोज काश मेरा भी एक जोर्ज ऐसा एक छोटा भाई होता, सच में हेलो, मैं हूँ डानी डॉग क्या ये डाइनोसार है? ये सिर्फ एक खिलोना डाइनोसार है, डाइनोसार शानदार सच में टरावना है यह शांदार है जोज मेरा भाई है और वह कमार का है पैपा को उपने छोटे भाई जोज पर गर्व है चलो हम जोज को बताते हैं कि तस्वीरे कैसे बनती है जोज की पेंटिंग इतनी अच्छी नहीं है शायद तुम उनके मदद कर सकती हो हां मुझे बहुत अच्छी आती है मैं इसे दिखाऊंगी फूल कैसे पेंट करना है जोज आज मैं तुम्हें सिखाऊंगी फूल कैसे पे पहले तुम एक बड़ा सॉकल पेंट करो नई जोर्ज ये रंग सही नहीं है अब तुम पूल के पत्तियों को पेंट करो जोर्ज ये सही शेप नहीं है अब तुम इसकी डंडी और पत्तियां पेंट करो परफेक्ट जोर्ज तुमने बिल्कुल गलत बनाया है देखें तो तुमने क्या बनाया है मैंने फूल पेंट किया है ये बहुत अच्छा है पेपा और जोर्ज ने पेंट किया है एक डाइनसौर ये राइनसौर शांदार जोर्ज और पेपा की तस्वीरों को दिवार पर लगाना चाहिए पेपा तुम्हें अपने चोटे भाई पर गर्ब होना चाहिए हाँ मुझे है घर जाने का समय हो गया और बच्चों के ममी बाबा उन्हें लेने आ गए है क्या जोर्ज फिर से आ सकता है और एक अच्छी तस्वीर भी बना सकता है अगली बार तुम क्या पेंट करोगे जोर्ज दाइनसार गर्ली एक और डाइनसार की तस्वीर शायद तुम हमें सिखा सकते हो कि डाइनसार कैसे पेंट करते हैं शान्दार हाँ शान्दार शान्दार हाँ तंडर स्टॉप प्यारा और सुनेहरा दिन है पेपा और जॉज पिकनिक मना रहे हैं ये लो तुम्हारे ले औरंज जूस क्या कहना चाहिए टेडी बहुत बहुत थैंक यू पेपा ओ कोई बात नहीं टेडी और ये औरंज जूस तुम्हारे लिए डाइनसौर और तुम्हे क्या कहना चाहिए बहुत अच्छे मिस्टर डाइनसौर क्या टेडी और मिस्टर डाइनसौर को कुकी चाहिए ओ हमें बहु और जोज सारी कुकीज खा सकते हैं, थैंक यू टेड़ी यह अजीब आवाज कैसी पैपा, जोज, जल्डी घर के अंदर आजाओ ममी, एक बहुत ही डरावनी आवाज आई यह गड़गड़ा है पैपा, इसका मतलब बहुत ज्यादा बारिश के साथ तूफान आएगा जल्डी, बारिश रोने से पहले घर के अंदर आओ घबराओ मत, बारिश आने में अभी बहुत देर है अकाश जादा और जादा गहरा होता जा रहा है, तूफान आने वाला है पैपा, जोच, क्या तुमने बगीचे से अपने सारे खिलोने लाए? टाइनिसोर अच्छा है, मिस्टर डाइनिसोर सुरक्षित है टैड़ी, मैंने टैड़ी को वही पर छोड़ दिया, वो गीला हो जाएगा दम उतरो पैपा, टैड़ी पिक तुम्हारा टैड़ी ले आएंगे जल्दी करो टैड़ी पिक, अभी बारिश होने वाली है मुझे तूफानों के भारे में सब पता है, अभी तो बारिश आने में बहुत वक्त है मुझे लगा ही था, बारिश होने में अभी बहुत वक्त है पेचारा टैड़ी, पूरा भीग गया हाँ, बेचारा टैड़ी, चलो उसे सुखाते हैं पेचारा टैड़ी ये लो टैड़ी, तुम सुख गये अच्छो, पर बेचारे टैड़ी का क्या, मैं भी तो भी क्या हूँ ओ सॉरी डाड़ी पेग, आपको भी सुखा देते हैं ये देखो डाड़ी पेग, बिल्कुल सुख गये पारिश का पानी घर के अंदर आ रहा है फर्ष गीली हो रही है अरे बापरी, अब हम क्या करेंगे डाड़ी पेग? शिंता की कोई बात नहीं डाड़ी पेग बूंदे इकठा करने के लिए बाल्टी का इस्तमाल कर रहे है शाबाज डाड़ी पेग बहुती आसान था ये क्या जल्दी, पानी जमा कने के लिए कुछ और लेकर आओ बहुत अच्छे पेपा बहुती आसान था मामी, मुझे बहुत डेर लग रहा है डरो मत बच्चों, कुछ नहीं होगा हर एक चमक और शोर के बीच गिंती करते हैं और ज्यादा गिंती करने से तुफान दूर चला जाएगा एक, दो, तीन तीन पर एक, दो, तीन, चार, पांच पांच पर तुफान दूर जा रहा है तुफान शान्थ हो गया है तुफान की वजह से बगीचे में मिट्टी के कई गड़्े बने है पेपा को मिट्टी के गड़्ों में कूदना बहुत पसंद है सभी को मिट्टी के गड़्ों में कूदना पसंद है मुझे तुफान बहुत पसंद है उनकी वजह से मिट्टी के गड़्े बनते हैं चबक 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 स्लीपी प्रिंसेस रात हो चुकी है पेपा और जॉज सोने जा रहे है गुद नाइट पेपा और जॉज मामी डैडी बोलो पेपा मुझे नीन नहीं आ रही है क्या आप मुझे कहानी सुनाओगे पर शायद जॉज को नीन दा रही है और उसे कहानी नहीं सुननी जॉज, क्या तुम्हें कहानी सुननी है हाँ बोलो ठीक है मैं तुम्हें सिर्फ एक कहानी सुनाओगा अगर डैडी पिग ने तुम्हें कहानी सुनाई तो प्रॉमिस करो कि तुम दोनों सो जाओगे हम प्रॉमिस करते हैं तो आज में तुम्हें स्लीपी प्रिंसस की कहानी सुनाओगा यह अच्छी कहानी है, लगता है बोरिंग है बोरिंग नहीं, बल्कि बहुत अच्छी है क्या उसमें एक छोटी सी राजकुमारी है? पैपा, अगर तुम बाती करती रहोगी तो डैरी पे कहानी कैसे सुनाएंगे? सोरी मामी, क्या कहानी में एक छोटी सी राजकुमारी है डाडी? हाँ, कहानी में एक छोटी राजकुमारी है एक स्लीपी प्रिंसेस बहुत पहले की बात है, एक महल में एक छोटी राजकुमारी रहती थी और उसे कहते थे स्लीपी प्रिंसेस डाड़ी, उसे ऐसा क्यों कहते थे? ये मैं बाद में बताऊंगा क्या स्लीपी प्रिंसेस बहुत सुन्दर थी? बहुत सुन्दर उसे अपने आपको आईने में देखना बहुत पसंद था ओ, मैं कितनी सुन्दर हूँ उस महल में और कौन-कौन रहता था? अब वहाँ अब उस महल में रहते थे एक चोटा सा प्रिंस, क्वीन ममी और केंग डाड़ी बिल्कुल, वो सभी साथ रहते थे क्या केंग डाड़ी का भी पेट बढ़ा था? बिल्कुल नहीं, वो तो हैंसम थे मेरी तरह और हाँ, वहाँ पर एक ड्रागन भी था डाइनसौर डाइनसौर? अरे हाँ, वो ड्रागन नहीं था, वो डाइनसौर था बाहर एक बड़ा भयांकर डाइनसौर था Wow, wow, wow Wow, wow, wow रहा ओ Miche अग्ओ इतना भी भायानक नहीं था, 아니 Daddy Pig? Sorry George, नहीं, वो डैनसार बहुत दियालू था वो सिर्फ खास खाता था Daddy Pig Ops, sorry, मैं पर डैनासार बन गया ताड़ी, प्रिंसेस को स्लीपी प्रिंसेस क्यों कहते थे? वही तो बता रहा हूँ, वो क्या हुआ, शाम हो गई, तारे और चान दिखने लगे, और सब को बहुत मींद आने लगे पर सबसे ज्यादा मींद स्लीपी प्रिंसेस को आई पेपा, नेंग आ रही है नहीं डाड़ी, मुझे बिल्कुल नेंग नहीं आ रही पर किसी को आ गई है जोर्ज, उठो भी, कानी कान सुनना है कि नहीं? पेपा को तो नेंग नहीं आ रही होगी, पर स्लीपी प्रिंसेस सू गई थी सारा दिन आइने में देखकर, वो पूरी थरह से ठक गई थी चलो तुम्हें बिस्तर पर सुलाता हूं गुड नाइट और फिर इस तरह से स्लीपी प्रिंसेस गहरी नीन्द सू गई कहाने के लिए थैंक यू, किंग डाडी यो वेल्कम, क्वीन ममी और हमारे चोटे प्रिंस और प्रिंसेस को भी बढ़ा मजाया फैंसी ड्रेस पार्टी पैपा और जॉज के यहां फैंसी ड्रेस पार्टी है उन्होंने अपने सभी दोस्तों को बुलाया है पैपा ने परियों की राजकमारी की ड्रेस पहनी है और जॉज ने डानोसौर की ड्रेस पहनी है डाइनोसौर यह पेपा के दोस्त, कैंडी काट, सुजी शीव, दैनी टॉग, रबेका रबिट और पेड्रो पोनिंग सुजी ने नर्स की ड्रेस पहनी है हेलो सुजी हेलो मिस्टर पेग मुझे खुशी है कि नर्स आ गई क्या तुम अभी अस्पताल से आई हो मैं असली नर्स नहीं हूँ, मैं तो फ्रेंशी टेस्वाली नर्स हूँ हाहा, बहात अच्छे अरे वा, यह कौन आये हैं मैं हू पायरेट, मुझसे सब डरो मैं जादूगरनी हूँ, मैं तुम्हे मेंडग बना सकती हूँ नै, मैं जोकर हो हाहा, बहात अच्छे, तुम क्या बनी हो, रिपेकर रबिट मैं काजर हूँ बढ़ी हा, अंदर आ जाओ, एक फेरी प्रिंसिस और डाइनोसर तुम सब से मिलने के लिए रुके हैं कैसे हो दोस्तो, हेलो पेपा हेलो सूजी, मैं हूँ राजकुमारी पेपा तुम्हे मुझ से जुक कर बात करनी चाहिए, हेलो राजकुमारी मैं हूँ नर्स सूजी, मुझ खोल कर कहिए नए, मैं हूँ जोकर कुछ मजेतार करो रिबेका, तुम गाजर की ड्रेस में क्यो हो? मुझे गाजर पसंद है ताइनिशा पापरी, तरावना, डाइनसौर पेपा आईने मैं खुद को खुशी से देख रही है पीवार पर टंगे हुए आईने बताओ सबसे सुन्दर कौन है तुम हो पेपा हलो पेपा हलो, मैं परियो की राजकुमारी हूँ और मैं जादूगर्नी मेरे पास एक जादूई छड़ी है मेरे पास भी जादूई छड़ी है मैं तुम्हें मेंडग बना सकती हूँ और मैं भी तुम्हें मेंडग बना सकती हूँ ताइनिशा वहाँ जोज तो खुद को देखकर ही डर गया ओफो जोज दिखो आइने में तुम ही हो बच्चो अब ये तैय करना है कि सबसे अच्छा फैंसी ड्रिस किसने पहना है अब जज कौन बनेगा? मैं जज पाटी है तो जज भी उसे बनना चाहिए मैं जज हूँ मैं जज हूँ डड़ी जज क्या होता है? जज तैय करेगा सबसे अच्छा ड्रेस किसका है अरे वाह! पैपा ये तैय करेगी कि किसकी ड्रेस सबसे अच्छी है सूजी क्या मैं तुमारा ड्रेस देख सकती हूँ? मैं नर्स सूजी हूँ, मैं लोगों को ठीक करती हूँ शाबाश नर्स सूजी, अब डानी मैं हूँ पाइरेट, मुझसे सब डरो अब कैंडी मैं जादूगर्नी हूँ, मैं तुम्हें मेंडग बना सकती हूँ मैं परियों की राजकुमारी और मैं तुम्हें मेंडग बना सकती हूँ बच्चो बच्चो सारी मामी अब कौन? मैं जोकर हूँ कितना मसेदार है और रिबेका? मैं गाजर हूँ अरे वाह और मेरा चोटा भाई जोज टरावना डाइनसौर बना है सब के ज्रेस बहुत अच्छे है अब तुम बताओ विजेता कौन है? अरे हाँ और विजेता है पेपा पेपा तुम खुद को नहीं चुन सकती तुम जज हो नहीं कर सकती तुम्हे कोई और विजेता चुनना होगा ठीक है गाजर जीती वाह पेपा को फैंसी ड्रेस पार्टी बहुत पसंद है सभी को फैंसी ड्रेस पार्टी बहुत पसंद है कैंपिंग पेपा और उसका परिवार कैंपिंग के लिए जा रहे है उठे कैंपिंग बहुत पसंद है हम पाज गये हुरे पेपा, चॉर्च, ये टेंट मैं छोटा था तब से मेरे पास है डाडी, आप इन चीजों से टेंट कैसे बनाएंगे? चिंता मत करो पेपा, मैं कैम्पिंग में एक्सपर्ट हूँ मामे पेग, लकडियों पर टेंट लगाओ प्लीज देखा तुमने, कितना आसान है क्या ये खोंटे किसे काम के है? वेलकुल, मैं पेग्स के बारे में तो भूल ही गया पेग्स के सहरे, टेंट खड़ा हो गया हो गया ये टेंट थोड़ा छोटा लग रहा है जब मैं छोटा था तो ये बहुत बड़ा था लेकिन आप ये छोटा क्यू लग रहा है जोकि तब आप बच्चे थे और अब आप बड़े हो गए हो डाड़ी पेग और आपका पेट सबसे बड़ा हो गया है हो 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 पेट से याद आया चलो खाना बनाते हैं हाँ हाँ आग जलाने के लिए हमें लकडिया जमा करनी होगी यपी पेपा और जोच केमफायर के लिए लकडिया ठूनने में डाड़ी पिक्की मदद कर रहे हैं जोच मैं लकडिया उठाऊंगी और तुम इने पकर लेना लकडिया इकठा करने में मजा रहा है बहुत अच्छे इतनी काफी है बहुत अच्छा कैमफायर है अब जलाते हैं यह रही माचिस हमें माचिस की जरुएत नहीं है डाडी माचिस के बगर कैसे जलाओगे मैं पुराने तरीके से आग जलाने वाला हूँ दो लक्रियों को एक दूसरे पर घिस कर डाडी पिक कैमफा जलाने के लिए दो लकडियां एक दूसरे पर घिस रहे हैं अब कहा है डाडी थोड़ा सबर करो देखा कितना असान है अब हम टमाटर का सूप गर्म कर सकते हैं प्रकृति की आवाज इसमनाई दे रहे हैं यह कैसी आवाज है यह कीडों की चीची आवाज है यह किसकी आव आवाज थी वो उल्लू है देखो वहां पर वाज और यह कैसी आवाज है ओ मुझे समझ नहीं आ रहा है यह डारी के पेट की आवाज है मेरे पेट की आवाज प्रकृति की सब ज़े अच्छी आवाज है इसका मतलब खाने का वक्त हो गया मुझे टमाटर सूब बहुत पसं सुनो डाडी पिक की एक और आवाज क्या चलो बच्चो टेंट के अंदर अब सोते हैं हम सब इसमें कैसे जा पाएंगे यह तो बहुत चोटा सा है सब ठीक है जाओ तो अंदर चलो मामे पी एक थोड़ी जगा दो मुझे डाडी आप इस टेंट के लिए बहुत बड़े हैं कोई बात नहीं वैसे भी मुझे बाहर सोन अच्छा लगता है डाडी पिग सबको गूड़ नाइट पामी पिग पेपार जॉज टेंट में सो रहे हैं और डाडी पिग बाहर सो रहे हैं तारों के नीचे हां मुझे कैम्पिंग बहुत पसंद है खुली हवा में तारों के न पस नहीं था। सुबह हो गई है। डाडी, टैंक में बहुत अच्छा लगा और बहुत मजा आया। ओ, डाडी कहा है। डाडी पिक चले गए। बेचारी डाडी पिक, बारिश की वज़े से उन्हें ठन लग रही होगी। अब कहा है वो। यह कैसी आवाज है। यह तो खराटो की आवाज लग रही है। डाडी पिक। क्या हुआ। डाडी आप ठीक है। बिल्कुल ठीक हो, मुझे क्या होगा। कैम्पिंग में तो मैं एक्सपर्ट हूँ। मैं गारी में आकर सो गया। पुटू डाडी पिक। मुझे कैम्पिंग बहुत पसंद है। बच्चे संभालना। ममी पिक और डाडी पिक शाम को घूमने जा रही है। डादी पिक और दादा पिक बच्चों को संभालने वाले हैं। डादी पिक, दादा पिक। दादी एंग, दादा ए tensor Nej मेरे पियारे बच्चों यहलो PEPA, Georgeago, चलो सो जाओ जल्दी गुट नाइट, मेरे चोटे पिगिस। गुट नाइट, सो जाओ बच्चों गुट नाइट, ममी,ुट नाइट, डाडी कितने प्यारी बच्चे हैं अब जल्दी से सो जाओ ठी ममी कितने अच्छे बच्चे हैं ममी पिग और डाडी पिग बाहर जाने के लिए तैयार है पैपा और जॉर्ज कितने अच्छे हैं ममी पिकका कहना मान लिया और दोनों सो गए इन बच्चो को समानना बहुत आसान है जोच, जोच, क्या तुम जाग रहे हो यह कैसी अजीब आवाजे हैं शायद हमें उपर जाकर देख लेना चाहिए पैपा, जॉर्ज, क्या तुम जाग रहे हो? लगता है दोनों कहरी नीन में सो रहे हैं ओ, तो इसका मतलब वो शोर, पैपा और जॉज नहीं कर रहे थे अब कुछ सुनाई नहीं दे रहा मुझे लगता है वो गहरी नीन में सो गये हैं चलो थोड़ी देर टीवी देख लेते हैं गार्डनिंग, आज हम गुलाबों के बारे में बात करेंगे मुझे गार्डनिंग के शोब बहुत पसंद है केप्सकेट एक विशेश काटदार गुलाब है उसकी कटाई करने के लिए सबसे पहले उसका उपरी हिस्सा काटो और फिर टेहनिया काटो तादा पेग पैपा, जॉज, तुम्हें तो अभी सोना चाहिए जॉज, और मुझे नीन बिल्कुल नहीं आ रही क्या हम आपके साथ टीवी देख सकते हैं? हाँ, हाँ, क्यों नहीं, शायद थोड़ा टीवी देखकर तुम्हें नीन दा जाए आइसलेंड के गुला अप किसी ग्यानी गार्डनर के लिए बहुत माइने रखते हैं पर ज्यादा तर वो ठंडी जगाओं पर पाये जाते हैं ओ, ये शो तो बहुत ही बोरिंग है दादा पिक, क्या हम वो खेल खेल सकते हैं जिसमें आप एमें उचाल कर पकड़ते हो ठीक है, पर दोनों को सिर्फ एक एक बार तुम तो पहले से भारी हो गई हो अब जोर्ज की भारी हाँ मेरी बारी और उपर और उपर दादा पिक थोड़ी से थक गए हैं बच्चो तो दादी पिक क्यों न हम पकड़ा-पकड़ी खेले चलो दादी, आपकी बारी नहीं पकड़ सकते आप ममी पिक और दादी पिक घर वापस आ गय हमारे छोटू पिकी सो रहे होंगे हेलो, कोई जाग रहे है चोटे पिकी सो रहे हैं और बड़े पिकी इस भी पैपा और जोर्ज गार्डन में ग्रेंपा की मदद कर रहे हैं कितनी सुंदर बटरफ्लाई है पूल क्यों पसंद है उन्हें फूलों से अपना खाना मिलता है कैसे उनकी बहुत लंबी जीब होती है मुझसे भी लंबी बटरफ्लाई की जीब तुम्हारी जीब से भी लंबी होती है इससे वो फूलों का रस पीती है पैपा बटरफ्लाई को लगता है कि तुम एक फूल हो लेकिन मैं फूल नहीं हूँ मैं पैपा पिग हूँ यह कितनी प्यारी है मैं बटरफ्लाई बनना चाहती हूँ पैपा बटरफ्लाई बनकर खेल रही है मैं छोटी बटरफ्लाई हूँ जोज भी खेलना चाहता है ही ज ही जोज मैं बैटरफल्य हूँ तुमकुछ और क्यों नहीं बन जाते मुझे पता है तुम रेंगने वले वर्म बन सकते हो देखो-देखो मैं बन चाहता है जोर्ज जब मैं छोटा पीगी था मुझे वर्म बनकर खेलना पसंद था वर्म बनना बहुत आसान है मैं तुम्हें दिखाता हूं कैसे पहले तुम्हें जमीन पर लेटना होगा फिर इस तरह रेंगना होगा मैं एक रेंगने वाला वाल मूuchen हो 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 ह हो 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 हर चोर्ज और пред पपीग और रेंगने वाले वर्म्स बंकर बहुत मज़ा रहा है। और यहां कि कुद्ध ऑच एक नि सुन्दर पेपा और रेंट पास आपक कर रहे हैं रोडु आ 11 मैं बहुत अच्छा था अब कौन सा जानवर बनना चाहते हो मैं नहीं जानती देखो ग्रैन्पा यहाँ छोटा फ्रॉग है तुम फ्रॉग बन कर क्यों नहीं खेलते फ्रॉग इतने प्यारी नहीं होते जितने बटरफ्लाइ और वो ऐसे नहीं रेंगते जैसे वर्म लेकिन फ्रॉग एक खेल खेलते हैं जो तुम्हें पसंद है क्या फ्रॉग गुडियों का घर खेलते हैं प्यारी पैपा तुम्हारा मन पसंद खेल क्या है मिट्टी के गड़ों में खेलना हाँ फ्रॉग पसंद है मिट्टी के गड़ों में खेलना प्राग बन जाते हैं जोटी फ्रागी हूँ प्रागी इसको खेलने के लिए एक अच्छा बड़ा मिट्टी का गधा मिल गया पैपा और जोड़ को मिट्टी के गढ़ों में ऊपर नीचे कूदना अच्छा लगता है सब को मिट्टी के गढ़ों में ऊपर नीचे कूदना अच्छा लगता है बटरफ्लाइज और वर्म्स बहुत अच्छे होते हैं लेकिन मुझे प्राग ज्यादा अच्छे लगते हैं ड्रेसिंग अप पैपा और ज्योंग ममी और ड्यड़ी के बेडरोम में खेल रहे हैं यह क्या चीज है पैपा को पूराने कपलों का एक बॉक्स मिलता है वाव। यह डाडी का हाट है और यह ममी की ड्रेस है। जोज चलो तयार होते हैं और ममी डाडी बनकर खेलते हैं। यह है डाडी का हाट। और यह है डाडी का कोट। हलो डाडी पिक। अब मेरी बारी है। यह ममी की ड्रेस है। और ये ममी का हाथ है डाडी पिक आपके जूते कहा है और अब मुझे भी जूते चाहिए अब मुझे सुन्दर लगना है ममी की तर है पेपा को ममी का मेक आप बॉक्स मिल गया पहले थोड़ा पाउडर बहुत प्यारी अब थोड़ी लिपस्टिक कितनी प्यारी ममी पिक है आव चले डाडी पिक ये काम पर जाने का समय है ममी पिक अपने कंप्यूटर पर काम कर रही है हेलो पेपा हेलो जोज जरा माफ कीजिये पेपा मैं तो हेलो कह रही थी मैं पेपा पिक नहीं हूँ मैं हूँ ममी पिक हाँ बिल्कुल हेलो ममी पिक हेलो और ये है डाडी पिक जोज और आपको भी हलो डाडी पिक एक्सक्यूज मी मुझे बहुत काम करना है हेलो हाँ ऐसा करो वैसा करो जैसा चाहे वैसा करो गुडबाई पेपा को ममी पिक बन कर मज़ा रहा है लेकिन जोर्च बोर हो रहा है माफ करना डाडी पिक बस पूरा होने वाला है लो हो गया लोट्ड दड़ी पिग यापके कामका समय है गुड़बाय ममी पिग और डाटी पिगुड बाइ डाडी पिग गारडन में खुदाइई कर रहे हैं तैलो जॉछ मैं पेपा नहीं हूं मैं ममी पिग हूं और यह डाडी पिग है यहां कुछ काम करने आये हैं आप बहुत अच्छे हैं डैडी पिग थोड़ा ध्यान रखना ये बहुत गहरा गड़्डा है उम्मीदे आप अपने अच्छे कपड़े पहन कर खुदाई नहीं कर रहे हैं डैडी पिग मैं भी खुदाई करना चाहती हूँ सब के लिए आइस क्रीम आइस क्रीम पेपा जोच तुम्हें खाने से पहले ये गंदे कपड़े उतार देने चाहिए मैं हूँ ममी पेग और ये है डैडी पेग तुम्हें यकीन है हां तो तो पेपा और जोच कहा है हम नहीं जानते ये दुख की बात है क्योंकि मैं उनकी मन पसंद आइस क्रीम यहां लाए हूँ अगर वो यहां नहीं है तो हम यहां है पेपा जोच तुम यहां हो हां ममी हम आपर डैडी बनकर खेल रहे थे तुमने सच में हमें बुद्धू बनाया अज बारिश हो रही है इसलिए पैपा और जॉर्ज बाहर नहीं खिर सकते लाड़ी बारिश रोग गई अब हम बार खेलने जाए ठीक है खेलो बाहर दोनों पैपा को पसंद है मिट्टी के गड़्ों में कूदना मझे पसंद है मिट्टी के गड़्े पैपा अगर तुम्हें मिट्टी के गड़्ों में कूदना है तो अपने बूट्स पहनने चाहिए जोर्ज को भी पसंद है मिट्टी के गड़्ों में कूदना जोर्ज अगर तुम्हें मिट्टी के गड़्ों में कूदना है तो तुम्हें अपने बूच पहनने चाहिए पैपा अपने चोटे भाई जोर्ज का ध्यान रखती है जोर्ज आओ कुछ और गड़्े ढूंडे पैपा और जोर्ज को खूब मजा रहा है पैपा को मिला है एक चोटा गड़्ा जोर्ज को भी मिला है एक गड़्ा देखो जोर्ज कितना पड़ा गड़्ा है जोर्ज बड़े गड़्े में पहले खूदना चाहता है रुको जोर्ज पहले में देख लूँ ये सुरक्षित है या नहीं अच्छा है ये तुम्हारे लिए सुरक्षित है सुरी जोर्ज ये बस मिट्टी तो है पहब और जोर्ज को मिट्टी के गढ़े बहुत पसंद हैं आओ जोर्ज हम जाकर डारी को बुलाते हैं अरे ये क्या डारी डारी सोच हम क्या कर रहे थे सोचने दो मुझे तुम लोग टेलिवीजन देख रहे थे क्या नहीं नहीं डारी तुम अभी अभी नहाय हो नहीं नहीं अच्छा तुम मिट्टी के गढ़ों में खेल रहे थे हां हां डाडी हम मिट्टी के गढ़ों में खेल रहे थे और देखो क्या हाल किया है तुमने कोई बात नहीं मिट्टी ही तो है चलो जल्दी से साफ कर दे वरना ममी नाराज होंगी ताड़ी साफ होने के बाद आप और ममी हमारे साथ खेलेंगे ना हाँ सब गार्डन में खेल सकते हैं हाँ हाँ हां पैपा और जौर्जिने अपने बूद लके ममी और डाड़ी ने भी इतने बूद पेहन रखे अजय को पसंद है मिट्टी के गांदो ना सबख्यों को पसंद है डाड़ों में पूद ना ना पहं है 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 क्या है देखो क्या हाल बनाया है आपने यह मिट्टी ही तो है माम्य पड़ेट वर्क ममी पेग अपने कम्प्यूटर पर काम कर रही है डैटी पेग लंज के लिए सूप बना रहे हैं डैडी क्या हम जाकर ममी के पास कम्प्यूटर पर बैठ जाए हाँ लेकिन तुम उन्हें परेशान नहीं करोगे उन्हें बहुत सा जरूरी काम करना है ममी पेग को आज बहुत सा जरूरी काम करना है ममी क्या जॉर्ज और मैं आपके गोद में बैठ कर आपका काम देख सकते हैं हाँ अगर तुम चुपचा बैठ हो तो पैपा और जॉर्ज को ममी को कम्प्यूटर पर काम करते देखना पसंद है ममी क्या हम कम्प्यूटर पर हैपी मिसस चिकन खेल सकते हैं हम हैपी मिसस चिकन बाद में खेल सकते हैं लेकिन अभी मुझे काम करना है ममी क्या हम आपके मदद करें नहीं पैपा तुम्हें कम्प्यूटर नहीं चुना चाहिए और जॉर्ज तुम्हें भी कम्प्यूटर नहीं चुना चाहिए हाँ जॉर्ज तुम्हें ये नहीं करना चाहिए पैपा रुको माफ करना ममी मैं सिर्फ जोज को बता रहे थे क्या नहीं करना चाहिए ओ डिया कंप्यूटर तो ये सब नहीं करता है डाड़ी पेग डाड़ी पेग क्या बात है ममी पेग डादी पेग, आप कम्प्यूटर ठीक कर सकते हैं, जब तक आप कम्प्यूटर ठीक करेंगे, मैं लंच बना दूंगी, ठीक है मॉमी पेग, लेकिन मैं इन सब के बारे में ज्यादा नहीं जानता, ओ शुक्रिया डादी पेग, डादी पेग, कम्प्यूटर ठीक करने जा रहे मुझे लगता है कि मैं इसे सिर्फ बंद करके फिर से शुरू कर दूँ डाड़े पिक ने कंप्यूटर ठीक कर दिया मैं इन चीजों के बारे में थोड़ा बहुत जानता हूं याड़ी क्या हम वो कंप्यूटर गेम खेल सकते हैं हैपी मिसेश चिकिन मेरे ख्याल से तुम्हें ममी से पूछना चाहिए मामी ने का हम बाद में खेल सकते हैं फिर ठीक है लेकिन मुझे नहीं पता कि डिस्क कहां है हुआ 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 है अब मेरी बारी है अब मेरी बारी है अपर क्या चल रहा है अच्छा यह कंप्यूटर फिर से काम कर रहा है अच्छा यह मैं बादा, यह जुँँछका यह जा। यह जुआ है यह जुआ है यह जुआ है दैडी पेग चश्मा पहनते हैं उनहें साफ देखने के लिए चश्ma पहनना पड़ता है जब लोगर देखता है लेकिन जब दैड़ी पिग चश्मा उतार देते हैं तो उन्हें चीजें साफ नहीं दिखती हैं सब कुछ हल्का और धुंदा दिखता है इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि डैडी पिक को पता हो कि उनका चश्मा कहां है कभी-कभी डैडी पिक अपना चश्मा खो देते हैं पैपा जोर्ज क्या तुमने डैडी पिक का चश्मा देखा है उन्हें वो कहीं नहीं मिल रहा नहीं ममी पैपा और जोर्ज नहीं जानते कि डैडी पिक का चश्मा कहां है ओ डियर डैडी पिक उसके बिना कुछ नहीं देख पाते और फिर वो चिर्चिरे हो जाते हैं बिना अपना चश्मा पहने डैडी पिक अपना अख़बार नहीं पढ़ सकते यह बहुत अजीब है मैं कुछ नहीं देख सकता किसी ने तो मेरा चश्मा कहीं रखा होगा क्या आपको याद है आपने उन्हें आखरी बार कहां रखा था जब मैं वो नहीं पहनता तो हमेशा उसे अपनी जेब में रखता हूँ लेकिन अब वो वहां नहीं है डाडी क्या हम चश्मा ढूनने में अपके मदद करें अच्छा एडिया है अगर उसे ढून लोगी तो डाडी चिर्चडाना बंद कर देंगे मैं चिर्चडा नहीं रहा हूँ पैपा और जॉर्ज डाडी का चश्मा ढून रहे हैं पैपा अखबार के नीचे देखती है लेकिन डाडी पे का चश्मा वहां नहीं है जॉर्ज टीवी के ऊपर देखता है लेकिन डाडी पे का चश्मा वहां भी नहीं है चलो उपर ममी डाड़ी के बेडरूम में देखते है पेपा और जॉर्ज ममी और डाड़ी पे के बेडरूम में डूनाए है जॉर्ज ध्यान से किसी चीज से टक्रा मत जाना यह कोई मजाग नहीं है पेपा तरकीय के नीचे देखती है लेकिन डैड़ी पे का चश्मा वहाँ भी नहीं है जॉर्ज डैड़ी के स्लेपर्स में देखता है लेकिन चश्मा वहाँ भी नहीं है चलो बाथरूम में देखते है पेपा और जॉर्ज बाथरूम में ढून रहे है चश्वाइप में नहीं है, defy टोइलेट में भी नहीं है, यह बहुत मुश्किल है पेपा और जॉर्ज को डैडी प्रक चश्मा कहीं नहीं मिल रहा है हमने सब जगह देखा लेकिन हमें डैडी का चश्मा नहीं मिला ओ डियर, अब हम क्या करें लगता है मुझे उसके बिना ही काम चलाना होगा अगर मैं धीरे चलूँगा तो मैं चीजों से नहीं टकराऊंगा यह यहाँ है डाड़ी का चश्मा डाड़ी पे आप तपसी उसी पर बैठे हुए थे आप भी ना डाड़ी पता नहीं यहाँ कैसे पहुँचा मैं जानती हूँ कैसे आप थोड़ी बुलकर तो हैं डाड़ी पे लेकिन अब आप चिर्चुड़े तो नहीं हैं मैं चिर्चुड़ा नहीं रहा था पसकर आज शानदार थूप के लिए और पैपा और चॉर्च अपनी साइक लें चला रहे हैं कितना बढ़िया पंकिन है डाड़ी पे डाड़ी पे को अपने पंकिन पर नाज है मुझे बस पंकिन ही उखाने आते हैं शायद इसलिए मुझे पंकिन पाई से प्यार है चलड़ी आओ जोर्च यानी सूजी रिबेका पैपा और उसके दोस्त डैनी डॉग सूजी शीफ और रिबेका रैबिट अपनी अपनी साइकल है जला रहे हैं और जोर्च अपनी ट्राइसीकल चला रहा है यह कितना धीरे चलाता है चलो डाड़ी पिक के पंकिन की तरफ रेस लगाएं अगर हम डाड़ी के पंकिन की तरफ रेस लगाएं तो हमें ध्यान रखना होगा कि उससे टकरा न जाए अगर पंकिन टूट काया तो डैड़ी बहुत नाराज हो जाएंगे चिंता मत करो पैपा रेस करो लुए पैपा और उसके दोस्तड़ पेखे पंकिन की तरफ रेस लगा रहे हैं पेपा ध्यान से डाड़ी का पांकिंग डाड़ी डाड़ी देखो जोज को वो कितने धीरे चला रहा है जोज अभी तक बच्चों की साइकल चलाता है तुम्हारी भी तो बच्चों की साइकल है पेपा इसमें भी बैलेंसर लगे हैं मैं बिना बैलेंसर के चला सकती हूँ मैं भी मैं भी चलो फिर से पहारी पर चड़े तुम आओगी पेपा नहीं मैं यहीं पर रहूंगी पैपा चाहती है कि उसकी साइकल में बैलेंसर नहीं चाहिए तुम बिना बैलेंसर के चला पाओगी ठीक है पेपा इसे निकाल देते हैं डाटी पिक पेपा की साइकल में से बैलेंसर निकाल रहे हैं क्या तुम सच में बिना बैलेंसर के चला पाओगी हाँ मुझे नहीं लगता तुम चला पाओगी मैं चला सकती हूँ हाँ हाँ इसमें हसने जैसा क्या है बिना बैलेंसर के साइकल चलाना आसान नहीं होता मैं तुम्हारी मदद करूँ पैपा हाँ डैरी फ्लीज ठीक है रेड़ी सड़ी गो छोड़ना मत डैरी दबराओ मत मैं पकड़े हुए हूं काफी अच्छा चला रही ह पैपा छोड़ना मत डैरी अच्छा चन्री बशलता रही है तुम तो कितनी देर से अपने आप कुछ तुम सच मुझ बहुत अच्छा चलाती हो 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 तुम सच मुझ पेपा मेरे पम्पकिन का ध्यान रखना अजीद जाओंगी पैपा नहीं देख रही कि वो कहां जा रही है वाँ पैपा ने तो डैड़ी पेख के पम्पकिन के चटनी बना दी सौरी मैंने आपका पम्पकिन तोड़ दिया डैड़ी पम्पकिन की चिंता मत करो जरूरी यह है कि तुम ठीक ठाक हो आगे से ध्यान रखना की किस तरफ जा रही हो रॉमस डैड़ी जरूर रखोंगी गूड हां तो जब पम्पकिन टूटी गया है तो क्यों ने इसकी पम्पकिन पाई बना ली जाए मुझे पसंद है पम्किन है इसलिए सब के लिए काफी पम्किन पाए होगी मुझे कर रहे हैं मुझे अटारी में से पुराना बॉक्स मिला है कोई बता सकता है इसके अंदर क्या है इसमें भरे हैं मुजिकल इंस्ट्रॉमिन्स वाओ ये थोड़े पुराने और धूल भरे हैं ये वाीलन है जब मैं छोटी थी से बजाती थी ममी क्या आप यह वायलन बजा सकती है मैंने इसे 12 समय से बजाईए उमीद है मैं नहीं भूली वाव वाव मामी क्या मैं भी वाइलन बजाओ इसे ऐसे पकड़ो ठीक है मामी ओ डियर मुझे नहीं लगता इसमें से ऐसी आवाज आनी चाहिए जॉर्ज भी बजाना चाहता है इसे ऐसे पकड़ो जॉर्ज ये आवाज भी ठीक नहीं लगती है फालन बजाने बहुत मुश्किल है डजता है तुम ये टिन ड्रॉम अच्छा बजा सकती हो शक्रिया डाडी ये आवाज ठीक है पैपा को ड्रॉम बज्वाना अच्छा लगता है बहुत अच्छे हैं इसकी आवाज बहुत अच्छी है यह डैड़ी पेग का पुराना अकॉडियन है मैं यह ममी पेग के लिए बजाता था जब हम पहली बार मिले थे देड़ी पेग मुझे यह धुन्याद है जौर्ज भी अकॉड़ीन बजाना चाहता है तुम बजाओगे जौर्ज अकॉड़ीन काफी मुश्किल है जॉर्ज ये अक्रोडियन बजाना उतना ही मुश्किल है जितना की मेरा ड्रम ठीक है जॉर्ज जॉर्ज अक्रोडियन बजाने के लिए अभी थोड़ा छोटा है टाड़ी इस बॉक्स में और कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट्स है बस ये हॉन क्या मैं बजाओ तुम्हें इसे बहुत जोर से बजाना होगा इसकी आवाज ठीक नहीं लगती ये बिल्कुल नहीं बचता मुझे लगता है मैं इसे बजा सकती हूँ इसकी आवाज सच में अच्छी नहीं है शायद इसके लिए कोई बड़ा और ताकतवर चाहिए मेरी तरह है ये आवाज भी अच्छी नहीं है पैपा ठीक कहती है ये बिल्कुल नहीं बचता कोई बात नहीं डाडी पिक आप सिर्फ अकॉडियन बजाओ आप इसे बहुत अच्छा बजाते हो ठीक है मैं इसे अच्छा बजाता हूँ ये तो मैं खुद ही कह रहा हूँ और मैं अपना वाइलन बजाओंगी और मैं ड्रॉम बजाओंगी मामी पिक वाइलन बजाती है डाडी पिक अकॉडियन बजाते है पैपा ड्रॉम बजाती है लेकिन जॉर्ज कौन सा इंस्ट्रॉमेन बजाएगा जॉर्ज हॉन बजा रहा है ममी इसे नहीं बजा सकी, टारी इसे नहीं बजा सके, और मैं भी इसे नहीं बजा सकी, लेकिन जोज इसे बजा सकता है झाओ सके, लेकिन बजा सकी, लेकिन बजा सक्षाइब में बजा सकता है